Champions Trophy host करने की वजह से Pakistani cricket board को लगता है कि वो 150 मिलियन डॉलर की बड़ी रकम चैंपियंस ट्रॉफी की वजह से कमा लेगा। चैंपियंस ट्रॉफी के 15 मैचेस Pakistan में खेले जाएंगे। Pakistani cricket board को लगता है कि इन 15 मैचेस को देखने के लिए Pakistan cricket stadiums में 4 लाख से ऊपर लोग आएंगे और इसी वजह से Pakistani cricket board को लगता है कि वो खाली टिकट्स बेचकर ही 20 से 25 मिलियन डॉलर की बड़ी रकम कमा सकता है। Pakistani cricket board tickets बेचकर जितनी भी रकम कमा ले, उस रकम का 70% हिस्सा ICC को जाएगा। Pakistani cricket board को टिकट्स प्राइस का 30% हिस्सा ही मिलेगा, लेकिन ये 30% हिस्सा भी इतना होगा कि Pakistani cricket board को सिर्फ पाकिस्तानी स्टेडियम्स की टिकट बेचकर ही 150 करोड़ रुपए की कमाई मुमकिन है। जब Pakistan में इंटरनेशनल cricket हो गई, इंटरनेशनल प्लेयर्स होंगे, एक ICC event करेगा, तो उसी वजह से जिन जिन शहरों में चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस होंगे वहाँ पे टूरिज्म को काफ़ी बूस्ट मिलने वाला है। Pakistani cricket board ने चैंपियंस ट्रॉफी करवाने के लिए स्टेडियम से लेकर इसके इंतजाम तक तकरीबन 1500 करोड़ रुपए की बड़ी रकम खर्च करने का प्लान किया हुआ है, खर्च कर भी रहा है। लेकिन Pakistani cricket board Champions Trophy को एक बार अगर कामयाबी से करवा लेता है तो Pakistani cricket board को सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी से खालिस मुनाफा ही तमाम अखराजात निकाल कर 1000 करोड़ रुपए बनता है। चैंपियंस ट्रॉफी की वजह से Pakistani cricket board के पास एक बहुत बड़ा मौका है कि वो Pakistan का सॉफ्ट इमेज पूरी दुनिया में दिखाएं। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए Pakistan की गवर्नमेंट कहती है कि वो इंडियन शहरियों को निहायत ही आसानी के साथ वीज़े दिए जाएंगे और कई हज़ार इंडियंस Pakistan में आके चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस देख सकते हैं। तो इस तरह Pakistan में ना सिर्फ इंडियन शायकीन मैचेस देखने आएंगे बल्कि उससे दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं वो भी काफ़ी बेहतर होंगे। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम Champions Trophy 2025 Pakistan में क्या क्या होने वाला है और Pakistan को चैंपियंस ट्रॉफी होस्ट करने के कैसे कैसे फ़वाइद हैं और Pakistan को रेवेन्यू की सूरत में ICC से कितना बड़ा हिस्सा मिलने वाला है, उन सबको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने cricket Qasim Saleem को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें और आए वीडियो को शुरू करते हैं। जब भी कोई मुल्क ICC event को होस्ट करता है तो उसकी एक बार जेबें फुल हो जाती हैं, ICC को भी बहुत बड़ा मुनाफा होता है। यही वजह है कि ICC Pakistan, इंडिया या फिर बांग्लादेश को किसी भी ICC event करवाने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रमोट भी करता है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा cricket फैंस भी होते हैं और यहाँ से ICC को मार्जिन भी बहुत मिलता है। 2024 में T twenty world cup West Indies और अमेरिका में हुआ, वो ICC को बाकायदा लॉस देकर गया है। ICC को इस इवेंट करवाने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि ICC जब भी किसी मुल्क में इंटरनेशनल अपना इवेंट करवाता है तो ICC वहाँ की जो गवर्नमेंट होती है उससे टैक्स के मामले में रिलीफ लेता है, लेकिन अमेरिका में उनको नहीं मिल सका। यही वजह है कि उनके अखराजात कई ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यहाँ पे बहुत ही कम लोग इस बात को जानते होंगे कि जिस तरह Pakistan में 2008 में चैंपियंस ट्रॉफी होते होते रह गई थी, बिल्कुल इसी तरह 2004 की चैंपियंस ट्रॉफी इंडिया में होनी थी, लेकिन इंडिया की गवर्नमेंट ने ICC को टैक्स के मामले में रिलीफ देने से इनकार कर दिया। यही वजह है कि 2004 की चैंपियंस ट्रॉफी फिर इंडिया में नहीं हुई। बाद में इंडियन गवर्नमेंट ने ICC के साथ कुछ नेगोशिएशन की, उसके बाद ही 2006 की चैंपियंस ट्रॉफी इंडिया में हुई थी। लेकिन Pakistan में चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है, Pakistan इतने बड़े टाइम के बाद किसी ICC event को होस्ट कर रहा है, तो Pakistan की गवर्नमेंट ने तो ICC को टैक्स रिलीफ दे रखा है। इस टैक्स रिलीफ होने के बाद भी Pakistani cricket को, Pakistani cricket stadiums को और Pakistan के जो cricket फैंस हैं उन सबको बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि बहुत टाइम बाद Pakistan किसी ICC इवेंट को होस्ट कर रहा है और सिर्फ ICC Champions Trophy को होस्ट करने की मद में ही Pakistan cricket को Pakistan को तकरीबन 150 से 200 मिलियन डॉलर का फ़ायदा होने वाला है। जब भी कोई ICC इवेंट होता है तो उससे जो लोकल cricket बोर्ड होता है, जो इस ICC इवेंट को होस्ट करता है, वो तीन तरह से पैसे कमाता है। नंबर वन, वो स्टेडियम से यानी कि टिकट से पैसा कमाता है। नंबर टू, वो स्पॉन्सरशिप से पैसा कमाता है। नंबर थ्री, वो ब्रॉडकास्टिंग राइट से पैसा कमाता है। अगर ICC Champions Trophy हो तो उसका तकरीबन तीस परसेंट हिस्सा ICC लोकल cricket बोर्ड को टिकट प्राइस में से देता है, लेकिन अगर ICC cricket वर्ल्ड कप हो तो फिर वही हिस्सा बीस से पच्चीस परसेंट लोकल बोर्ड को मिलता है, बाकी सारा हिस्सा ICC खुद रखता है। चैंपियंस ट्रॉफी में लोकल cricket बोर्ड को ज़्यादा मार्जिन इसलिए दिया जाता है क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी में ज़्यादातर मैचेस होते नहीं हैं जितने वर्ल्ड कप में होते हैं। नॉर्मली चैंपियंस ट्रॉफी में चौदह, पंद्रह या अठारह तक मैचेस होते हैं, लेकिन जब cricket वर्ल्ड कप होता है तो उसमें पैंतालीस, अड़तालीस, पचपन तक मैचेस भी होते हैं। Pakistani cricket board को लगता है कि वो चैंपियंस ट्रॉफी की सूरत में Pakistani cricket फैंस की चार लाख से ऊपर तादाद को पाकिस्तानी स्टेडियम्स में ले आएगा। Pakistani cricket board को लगता है कि हर मैच में बीस से पच्चीस हज़ार के दरमियान अटेंडेंस तो लाजमी होगी शायकीन की, क्योंकि Pakistan का सबसे छोटी कैपेसिटी वाला स्टेडियम पिंडी स्टेडियम है जिसकी अभी अट्ठारह हज़ार गुंजाइश है। उम्मीद है कि चैंपियंस ट्रॉफी तक उसकी गुंजाइश तकरीबन पच्चीस हज़ार हो जाएगी, लेकिन गद्दाफी स्टेडियम की चालीस हज़ार तक हो जाएगी। जो National Stadium Karachi है उसकी भी तकरीबन चालीस बयालीस तक हज़ार हो जाएगी। और Pakistani cricket board ने लाहौर में Pakistan इंडिया का मैच भी होस्ट करना है। Pakistan इंडिया मैच में कहा जा रहा है कि Pakistani cricket board एक जो सबसे कम तरीन टिकट होगी वो भी दस से पंद्रह हज़ार रुपये की Pakistani cricket board बेचेगा। और Pakistani cricket board को लगता भी है कि वो सिर्फ Pakistan इंडिया एक मैच से ही टिकट की मद में अपना जो उसका तीस परसेंट शेयर है उसमें से भी वो बीस से पच्चीस करोड़ रुपए कमा सकता है। हालांकि Pakistan इंडिया मैच को लेकर कुछ लोग कहेंगे कि दस से पंद्रह हज़ार रुपये कम अज़ कम कीमत बहुत ज़्यादा है, लेकिन दुनिया में सारे काम डिमांड और सप्लाई पे कर रहे होते हैं। Pakistan और इंडिया मैच की डिमांड बहुत ज़्यादा है, सप्लाई कम होती है, यही वजह है कि टिकट बहुत गुना ज़्यादा महंगी बिकेगी। ऐसा ही नसाउ काउंटी इंटरनेशनल cricket स्टेडियम में जब Pakistan इंडिया का मैच था वहीं पर भी हुआ था, जहां Pakistan और इंडिया के मैच की टिकट पैंतीस सौ डॉलर तक में भी फरोख्त हुई थी। हालांकि Pakistan में जो चैंपियंस ट्रॉफी के बाकी मैचेस होंगे उसमें टिकट पच्चीस सौ रुपये से स्टार्ट हुई। हालांकि ये भी ज़्यादा है क्योंकि Pakistani cricket board को चाहिए कि ये टिकट्स की प्राइस कम से कम रखे। इंडिया में मैच हुए थे तो वहाँ पे कम अज़ कम टिकट आठ सौ रुपये की थी, अगर उसको Pakistan में किया जाए तो वो पच्चीस सौ बनता है, लेकिन Pakistan में जो लोगों की कुव्वत ख़रीद है वो इंडिया से कुछ कम है, तो उसके हिसाब से ही उसको डिज़ाइन किया जाना चाहिए। Pakistani cricket board ना सिर्फ यहाँ पे टिकट्स गेटवे मनी से कमाएगा, बल्कि जो ICC के ब्रॉडकास्टिंग राइट्स हैं उसमें से Pakistani cricket board को दस से पंद्रह फीसद शेयर मिलेगा। बाकी रेवन्यू तो मिलेगा जो उसको ICC का एनुअल रेवन्यू मिलता है, लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी को क्योंकि होस्ट कर रहा है तो होस्टिंग की वजह से ब्रॉडकास्टिंग राइट्स में Pakistani cricket board को दस से पंद्रह परसेंट मिलेगा। और ये जो दस से पंद्रह परसेंट है, यही अगर इसको आप डॉलर्स में कन्वर्ट किया जाए तो ये तीस से पैंतीस मिलियन डॉलर बनते हैं, यानी कि पंद्रह मिलियन डॉलर वहाँ से उठा लेगा, पैंतीस मिलियन डॉलर यहाँ से तो पचास मिलियन डॉलर तो Pakistani cricket board यहाँ से उठा लेगा। लेकिन Pakistani cricket board असल कमाई करेगा स्पॉन्सरशिप से। लेकिन पाकिस्तानी टीम्स होंगे जो वहाँ पे खाने पीने की चीज़ें होंगी, जो वहाँ पे स्पॉन्सरशिप होगी, उन सब के लिए Pakistani cricket board अलग से कमाई करेगा। क्योंकि पाकिस्तानी स्टेडियम में मैच हो रहे हैं तो Pakistani cricket board Pakistani cricket stadium में जिन लोगों को वेंडर्स को खाना दिलाने की इजाज़त देगा, उनको ये जो पंद्रह मैचेस के, ये जो खाने पिलाने के जो राइट्स हैं, वही Pakistani cricket board कोई चार से पाँच करोड़ रुपए में तो कम अज़ कम बेच ही देगा और वो ख़रीद भी लेंगे। क्योंकि Pakistan में उन दिनों रमज़ान भी है तो अफ्तारी के दौरान, उसके बाद खाने के दौरान वो एक बड़ी कमाई करने वाले हैं, स्पॉन्सर से कर लेंगे। उसके अलावा Pakistan में कई हज़ार इंडियन शायकीन के आने की उम्मीद भी है। Pakistan के इंटीरियर मिनिस्टर जो चेयरमैन पीसीबी भी हैं, वो कहते हैं कि वो इंडियन शायकीन को चैंपियंस ट्रॉफी के लिए बहुत ही आसानी के साथ वीज़ा देंगे। उसके बाद लग रहा है कि बहुत वीज़ा मिल जाएगा। हालांकि जब Pakistan ने 2023 में इंडिया में वर्ल्ड कप खेला था तो Pakistani cricket शायकीन को वीज़ाज नहीं मिले थे। जब मिले थे तब Pakistani cricket टीम तकरीबन वर्ल्ड कप के इवेंट से बाहर होने वाली थी। तो चैंपियंस ट्रॉफी Pakistan में हो रही है। Pakistan में इंडिया से बाहर से लोग चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस देखने आएंगे। ये Pakistan की जो टूरिज्म इंडस्ट्री है उनके पास एक मौका भी है, चाहे वो होटल्स हों, चाहे वो एयरपोर्ट्स हों या पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो, या फिर यहाँ पे जो खाने पीने के रेस्टोरेंट्स हैं, कि वो अपनी क्वालिटी का ऐसा जायका इन टूरिज्म्स को, इन टूरिस्ट को प्रोवाइड करें कि वो बाहर पर Pakistan को करें। ICC Champions Trophy की सूरत में Pakistan की आवाम को, Pakistani cricket board को उनतीस साल बाद किसी बड़े इवेंट को होस्ट करने का मौका मिला है। बहुत से लोगों की नज़रें Pakistan पे होगी। उम्मीद है कि Pakistani cricket board को जो 150 मिलियन डॉलर्स मिलेंगे उसमें से वो बड़ी रकम Pakistani cricket stadiums की हालत ठीक करने में लगाएगा। Pakistan की तीन स्टेडियम लाहौर, कराची, पिंडी की तो हालत कर लेंगे, मुल्तान पे थोड़ा सा काम करवाएं, Faisalabad पे करवाएं, Peshawar में मैच करवाएं, क्योंकि आप Pakistan की ज़्यादा कमाई Pakistan सुपर लीग से करते हैं। उसके मैच जितने ज़्यादा शहरों में होंगे उतनी ज़्यादा टीम्स आप बढ़ा सकते हैं और इसी बेस पर ना सिर्फ Pakistan में लोकल cricket को प्रमोट कर सकते हैं, बल्कि यहाँ से ही आप बहुत पैसा कमा सकते हैं। हम ये तो नहीं कहते कि आप आईपीएल से ऊपर चले जाएंगे, लेकिन आप दुनिया की कम अज़ कम दूसरी सबसे बेहतरीन cricket लीग बन जाएंगे और आप अपने लोकल प्रोडक्ट से ही कई सौ करोड़ डॉलर कमा सकते हैं, जिससे आप ना सिर्फ ICC में अपना एक होल्ड बहाल कर सकते हैं, बल्कि आप दुनिया cricket में अपना नाम भी कमा सकते हैं और यहाँ पे जो cricket प्लेयर्स हैं, स्टेडियम्स हैं, उनके हाल को ठीक करवा सकते हैं। मैं अगेन कह रहा हूँ कि आपको आपको मुल्तान स्टेडियम, इकबाल स्टेडियम, arbab Niaz स्टेडियम, ये तीन स्टेडियम्स ऐसे हैं जहाँ पे आपको अगले साल तक cricket करवा देनी चाहिए, क्योंकि अब आपके पास पैसा भी काफ़ी खुला आ जाएगा। उस पैसे को सेव करने का या फिर उसको बोर्ड्स पे अपने ऊपर खर्च करने का फ़ायदा नहीं है। स्टेडियम्स को ठीक करें ताकि अवाम का आने का भी दिल करे। Thank you. कैसे लगी वीडियो लाजमी बताइएगा। अच्छा लगे तो cricket Qasim Saleem को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया।